अगली खाबार आ रहे हैं मदब्रदेश की रिवाजिले से जहां स्यामसा मेडिकल कॉलेज की जमेन में स्वतंतरता संग्राम सेनानी हीरा मनिसर्मा के लिए आवास आवांटित था जिसे कई बार स्याम साह मेटकल कॉलिज प्रवंधन के द्वारा हटाने की मांग की गई थी लेकिन उक्तमामला नियायाले में विचारा धीन था इससे पहले भी एक भाग को अतिक्रमण मुक्त कर दिया गया था लेकिन कुछ हिस्से में अभी वी सतंतता संग्राम सेनानी के परिवार का कबजा था उक्तभवन को गतिवस पुलिस प्रसासन की मौजूदगी में धा दिया गया अतिक्रमण हटाने के बाद परिवार के लोग धरने पर बैट गया और मांग की है कि उनका मामला नियायाले में विचारा धीन है लेकिन पुलिस डंडे के दम पर आवास को ढढ़ा दिया है और सो तंतरता संग्राम सेनानी का परिवार सरकों पर है आये दिखाते हैं धरने सर से सीधे तस्वीर है और सुनाते हैं परजनों का क्या आरोप है देट वगेरा है उसमें सब कुछ क्लियर कट है है और हमारा आगले महिने तक का यहां रिवा से को भलब स्टे था हमारा नेक्स्ट मन तक का नॉमबर तक का 2022 में और यह अकल नोटिस भेजे हैं शाम को और नोटिस बाहर की जमीन का भेजा है लेकिन यह आके पूरा घर खाली करवा दिये अचानक से और हुआ भी क्या जैंट्स मेरे घर में नहीं थे यह लोग सब लेडिस पुली जैंट्स पुली सब लेकर आए करे घर की जूल समान तो नुक्सान कितना नुक्सान नहीं करके गए वो तो अलग चीज है जोल्री वगरा चोरी हो गई नब बच्चों तक को हाथ पकड़के नोगों ने बाहर खीचा है जोटे बच्चे ते घर में उनको भी बाहर पकड़के हाथ खीचा इन्होंने पेप को एक परसेंट इन्होंने नहीं माना जबकि 2016 में भी सेम चीज हुआ था तो उसके बाद इन लोगों ने जब कोड में हाजरी की बारी आई तो यह सब मुकर गए अपनी बातों से यह सब पिछली पिछले उसमें जो इले राजा टी कलेक्टर थे वो खुद कहकर गए कि घर आपका है मेडम आपसे का अपका घर कोई नहीं चीने गया है जब कुछ उन्होंने क्लियर किया इंदुलकर दीन वह भी कहते जा रहे हैं कि घर आपका है आपका घर आपसे कोई नहीं चीने गए लेकिन यह अचानक से आए और घर में आज तमाशा कीये फटा फट फट और पार खाले गए तरह से अध़ ऑड नोने बात निमाए और लेडी पुलीस और नहीं जैन्ट's पुलिस इन सब ने हात पकड़के कि अपने आदमी लेकर आये थे नगर निगम से इनहीं के आदमी ने चोरी भी की हमारे हमें हमें जूल्री वगरा सब को चुराएं कि मंदिर शार्दामाता की मंदिर थी तो मंदिर को सब्री लेकर तोड़े हैं इस्टे लगा है आपका ग्यारा दोजार बाइस तक केस देखते हैं उनके सामने दसलाख रुपए की डिमांड गला रखी थी कि आपको कहते दसलाख रुपए आपको दीजे मामला सेटल कर लेते हैं क्यों दे हम आपको दसलाख रुपए आप से थोड़ी ना केस चल रहा हमारा रभा सर्मानाम समस्या यह है सर की आज तहसीलदार लोग आए पूरा मक्क एसडियम तहसीलदार और पुलिस विभाग पूरा था हम लोगों को पकड़ के बाहर कर दिया गया हमारा पूरा घ गिरा दिया गया है घर में लड़के हमारे कोई नहीं थे बहु थी हमारी नातिन थी सब को बाहर कर दिया गया अब पकड़ पकड़ के बाहर कर दिया हम लोगों को पूरा सामान हम लोगों का फेक के अपूरा माकान गिरा दिया गया पूरा नुकसान कर दिया गया तीन और पूरा अंदर पूरा प्रसासन घुश गया हमारे, घर में हमारी बहुएं थी, बच्ची थी